Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों आज की एनालिसिस काफ़ी काफ़ी आसान है, इतना हार्ड नहीं है, तो मैं थोड़े बहुत बातें आपको बोलना चाहता हूँ। दोस्तों दिन में दो से तीन ट्रेड करो और दो से दिन में दो तीन ट्रेड में क्या मिल रहा है वो लेके निकल जाओ। वो दो से तीन ट्रेड के बाद जो ट्रेडिंग होगी वो ओवर ट्रेडिंग ही होगी, जिसके अंदर आपके इमोशन हैंडल नहीं हो पाएंगे। सुबह तक एक से दो ट्रेड में प्रॉफिट रहेगा, पर शाम होते होते वो ट्रेड का प्रॉफिट जो है वो लॉस में चला जाएगा और एक दस दिन पंद्रह दिन ऐसे ही चला तो आप मार्केट को छोड़ दोगे। और इसमें गलती आपकी भी नहीं है ना मार्केट की भी नहीं है। गलती इसके अंदर किसकी है पता है? अपने इमोशंस की है, <laughs> जो हम लोग हैंडल नहीं कर पाएंगे। ये क्लियर है, क्योंकि because मैं भी जब मार्केट में स्टार्टिंग में आया था, मैं दो हज़ार दस या ग्यारह की बात करता हूँ, ठीक है। जब मैं मार्केट में आया था मुझे एंड्रॉयड का मोबाइल मालूम पड़ा दो हज़ार ग्यारह में, ठीक है। उससे पहले हम लोग जो भी करते थे सिस्टम पे काम करते थे। मेरा बोलने का मतलब ये है, उस टाइम पे भी मैंने लॉस किए हैं, पर लॉसेस के बाद ही मुझे एक परफेक्ट पोर्टफोलियो बनाने का एक स्ट्रेटजी बना, स्ट्रेटजी मिला। एंड फॉर एन एग्जांपल, अब हद से भी ज्यादा स्टॉक्स में होल्डिंग लगाना ये भी गलत बात है। तो मेरा बोलने का मतलब आपसे यही है कि आप दो से तीन ट्रेड में जो मिला वो लेके खामोश बैठ जाओ, साइलेंट हो जाओ। अगर मार्केट को देखकर, उसकी कैंडल्स को देखकर, उसकी परफॉर्मेंस को देखकर कुछ भी पैटर्न अपने दिमाग में इमेजिनरी ला रहे हो, अरे भाई ये ब्रेक होगा तो ऐसे ऐसे जाएगा, नहीं तो ऐसे रिवर्स जाएगा, नहीं तो न्यूट्रल चलेगा, ऐसा कुछ भी इमेजिनरी पैटर्न्स दिमाग में ला रहे हो तो दोस्तों वो आपकी काफी बड़ी गलती होगी। तो मेरा सजेशन आपसे ये रहा कि बस दो से तीन ट्रेड करो, साइलेंट हो जाओ, उससे ज्यादा ट्रेड मत करो। एंड कल के लाइव मार्केट में अगर मार्केट क्लब करके सेलिंग जा रहा है तो इमीडिएट थर्ड क्लब करके बाइंग भी मेजर भागेगा, इमीडिएट भागेगा। दूसरी बात, स्टॉक अभी ओवरबॉट लेवल पे रुका हुआ है आरएसआई के हिसाब से। इसका मतलब ये है कि हम लोगों को पहला ब्रेकडाउन लेवल ये बनता हुआ दिख रहा है, दूसरा ब्रेकडाउन लेवल ये है एंड तीसरा ब्रेकडाउन लेवल ये है। अभी ब्रेकआउट लेवल जो at the end of the day यही ब्रेकआउट लेवल की सपोर्ट पे रुका है। इसका मतलब ये है कि स्टॉक सॉरी इंडेक्स ऊपर जाएगा, ये इसका मतलब है कि ब्रेकआउट पे क्लोजिंग दिया एंड ये ऊपर जाएगा तो सेकंड हाफ में हमें सेलिंग देगा। तो ये लेवल ब्रेक करेगा या ये लेवल या ये लेवल, कौन सा भी लेवल ब्रेक नहीं करते हुए नीचे कैंडल ओपन कर रहा है, समझो यहाँ से ही सेलिंग चालू हो जाएगा, ये यहाँ से या यहाँ से। अगर नहीं डायरेक्ट तीन कैंडल ब्रेक होते हुए अगर ऊपर क्लोजिंग दे रहा है तो दोस्तों हमें ये लेवल पूरे निफ्टी बैंक कल क्लियर करके दे देगा। निफ्टी बैंक भागेगा तो कल तीन सौ पॉइंट की रैली, अगर फॉल करेगा तो हम लोगों को दो सौ पॉइंट का रिवर्सल रैली, ये हमें Nifty 50 देकर जाएगा। तो अभी के लिए मैं चलता हूं दोस्तों, अलविदा। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपने अभी तक telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। एंड कंटेंट अच्छा लगा, वीडियो का समझ में आ रहा है, नॉलेजेबल वीडियो अगर आपको लग रहा है तो दोस्तों इस वीडियो को आप तक मत रखो, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना।